कोई भी सपना साकार करने के लिए सबसे जरूरी है सही कोच का होना। चुनिए C G P S C pathshala classes को और करें अपने C G P S C and Vyapam का सपना साकार। Download the app now.
Hello student, मैं निखिल कुमार एक बार फिर आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल CGPSC e-pathshala में। CGPSC e-pathshala में आज हमारा टॉपिक है छत्तीसगढ़ आर्थिक सर्वेक्षण 2021-22, जिसमें हम चर्चा करने वाले हैं अध्याय 12 ग्रामीण विकास एवं रोजगार पर। देखिए, इकोनॉमिक सर्वे का जो चैप्टर 11, 12 और 13 है, यानी कि 11, 12 और 13 है, इसे बताने के लिए कोई ज्यादा फैक्ट नहीं है। जो चीजें बोर्ड पे लिखी हुई है उन्हीं चीजों को आपको टू दी पॉइंट याद करना है। वैसे भी इन सभी चैप्टर से ज्यादा क्वेश्चन एग्जाम में पूछे नहीं जाते, कुछ बेसिक क्वेश्चन आते हैं उन पर हम आगे डिस्कस करेंगे किस प्रकार के क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं। काफी बेसिक है ये टॉपिक, इसे बस जो चीजें बोर्ड पे लिखी हुई है उन्हीं चीजों को याद करते हुए चलिएगा। देखिए, अध्याय 12 ग्रामीण विकास एवं रोजगार। सबसे पहले हम देखेंगे कि हमारे छत्तीसगढ़ में ग्रामीण छत्तीसगढ़ की स्थिति क्या है, यानी कि छत्तीसगढ़ में ग्रामीण आबादी कितनी है। जनगणना 2011 के अनुसार हमारे छत्तीसगढ़, छत्तीसगढ़ की अगर हम जनसंख्या की बात करें जनगणना 2011 के आंकड़ों के आधार पर, तो छत्तीसगढ़ की जनसंख्या है 2.55 करोड़, यानी कि 2 करोड़ 55 लाख हमारे छत्तीसगढ़ की कुल जनसंख्या है। इन 2 करोड़ 55 लाख आबादी में से 1 करोड़ 96 लाख आबादी ग्रामीण आबादी है, यानी कि ग्रामीण क्षेत्र में निवास करती है। 2.55 करोड़ आबादी में से 1.96 करोड़ आबादी ग्रामीण क्षेत्र में निवास करती है, यानी कि छत्तीसगढ़ की सर्वाधिक आबादी जो है ये ग्रामीण क्षेत्र में निवास करती है। ध्यान दीजिएगा, छत्तीसगढ़ की कुल आबादी का 76.76% आबादी ग्रामीण क्षेत्र में निवास करती है। इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा, परसेंटेज से क्वेश्चन आता है कि छत्तीसगढ़ की कुल कितनी प्रतिशत आबादी ग्रामीण क्षेत्र में निवास करती है, 76.76%, तीन चौथाई से भी ज्यादा। ठीक है, तीन चौथाई से भी ज्यादा आबादी जो है ये ग्रामीण क्षेत्र में निवास करती है। इंपॉर्टेंट है, याद रखना है। तो ये तो हो गया आपके ग्रामीण छत्तीसगढ़ की जनगणना 2011 की स्थिति। अगर हम पंचायतों की स्थिति की बात करें जनगणना 2011 के आधार पर, तो ध्यान दीजिएगा छत्तीसगढ़ में जिला पंचायतों की संख्या है 28, जनपद पंचायतों की संख्या है 146, ग्राम पंचायतों की संख्या है 10,971 और गांवों की संख्या है 20,126। ठीक है, 20,126, ये बात हो रही है जनगणना 2011 के आंकड़ों के आधार पर, जनगणना 2011। ठीक, यहां पर अगर आप देखेंगे तो यहां पर जिला पंचायत की संख्या 28 बताई गई है। 28 यानी कि गोरेला पेंड्रा मरवाही आपका जो है लास्ट जिला पंचायत था। अभी 5 नए जिलों का गठन किया गया है। ठीक है, मोहला मानपुर अंबागढ़ चौकी, मनेन्द्रगढ़ चिरमिरी भरतपुर, सक्ती, सारंगढ़ बिलाईगढ़, खैरागढ़ छुईखदान गंडई, ये 5 नए जिलों का गठन हुआ है। तो अगले साल जो इकोनॉमिक सर्वे आएगा उसमें ये डाटा चेंज हो जाएगा। लेकिन चूंकि ये इकोनॉमिक सर्वे काफी पहले आया था, ये इकोनॉमिक सर्वे फरवरी मार्च के आसपास आया था, तो उसमें 28 डाटा, 28 जिलो, जिला पंचायत बताया गया। तो फिलहाल अभी 28 ही लेते हुए चलिएगा, अगले साल जो है ये डाटा चेंज हो जाएगा। ठीक, ये तो बात हो रही है जनगणना 2011 की। तब जो है आपकी ग्राम पंचायतों की संख्या कितनी थी, 10,971। देखिए, ग्राम पंचायत और ग्राम दोनों में डिफरेंस होता है। क्या होता है कि किसी एक गांव को भी ग्राम पंचायत घोषित किया जा सकता है या दो या दो से अधिक गांवों को मिलाकर के भी एक ग्राम पंचायत बनाया जा सकता है। ग्राम और ग्राम पंचायत में अंतर होता है। ठीक है, दो या दो से अधिक गांवों को मिलाकर के एक ग्राम पंचायत बनाया जा सकता है। छत्तीसगढ़ सामान्य अध्ययन का टॉपिक है ये। ठीक है, तो जनगणना 2011 के आंकड़ों के अनुसार छत्तीसगढ़ में ग्राम पंचायत की संख्या दस हजार नौ सौ इकहत्तर। अगर हम बात करें पंचायत विभाग के प्रशासनिक प्रतिवेदन की, तो पंचायत विभाग का 2019-20 के प्रशासनिक प्रतिवेदन के अनुसार छत्तीसगढ़ में ग्राम पंचायत की संख्या ग्यारह जबकि गांव की संख्या है बीस हजार दो सौ पचपन। ठीक है, ये लेटेस्ट डाटा था पंचायत विभाग का ऑफिशियल जो प्रशासनिक प्रतिवेदन है उसके अनुसार ग्यारह हजार छह सौ चौसठ ग्राम पंचायत और बीस हजार दो सौ पचपन आपके गांव की संख्या थी। लेकिन यह भी आंकड़ा चेंज हो गया, ध्यान दीजिएगा। छत्तीसगढ़ शासन के द्वारा नगर आपके नवीन नगरीय क्षेत्र की स्थापनोपरांत कुल ग्राम पंचायतों की जो संख्या है वो हो गई है ग्यारह हजार छह सौ इक्यावन, जबकि गांव की संख्या हो गई है बीस हजार दो सौ चौंतीस। यहां पे कितना था? ग्यारह हजार छह सौ चौसठ था, अब हो गया है ग्यारह हजार छह सौ इक्यावन। ठीक है, यहां पर था गांव की संख्या बीस हजार दो सौ पचपन, वहां हो गया बीस हजार दो सौ चौंतीस। देखिए क्या होता है, बहुत से गांव जो है इनका लगातार विकास हो रहा है और वो नगर बन रहे हैं, नगर बन रहे हैं। इसका अगर आपको सबसे बेस्ट एग्जांपल दूं तो नगर पंचायत। देखिए नगर भी है और उसके साथ पंचायत भी जुड़ा हुआ है। ऐसे ग्रामीण क्षेत्र जिनका संक्रमण हुआ और वो जस्ट अभी अभी ग्रामीण क्षेत्र से विकसित होकर के नगरीय क्षेत्र बने हैं, उन्हें नगर पंचायत का दर्जा दिया जाता है। तो वहां बात ये इसी चीज की हो रही है कि छत्तीसगढ़ शासन के द्वारा नवीन नगरीय क्षेत्र की स्थापना के पश्चात, स्थापनोपरांत कुल ग्राम पंचायतों की संख्या जो है, ग्राम पंचायतों की संख्या कम हुई ग्यारह हजार छह सौ इक्यावन और गांव की भी संख्या कम हुई बीस हजार दो सौ चौंतीस। ठीक है, इंपॉर्टेंट है, याद रखना है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है अनुसूचित क्षेत्र। अब ये अनुसूचित क्षेत्र क्या होता है इसे ध्यान समझिएगा। अनुसूचित क्षेत्र यानी कि भारतीय संविधान के अनुसूची पांच, अनुसूची पांच के अंतर्गत आने वाले जो क्षेत्र है इन्हें अनुसूचित क्षेत्र कहा जाता है। अब ये अनुसूचित क्षेत्र होते क्या है, अगर आपको साधारण शब्दों में समझाऊं तो जो आपके आदिवासी बहुल क्षेत्र है, जो दूरस्थ क्षेत्र में निवास करने वाले जो आदिवासी बहुल क्षेत्र है, जो कि समाज की मुख्य धारा से कटे हुए हैं, तो उन क्षेत्रों को अनुसूचित क्षेत्र, आपके अनुसूची पांच के अंतर्गत अनुसूचित क्षेत्र के अंतर्गत रखा जाता है। इन अनुसूची पांच के अंतर्गत आने वाले क्षेत्रों का प्रशासन राष्ट्रपति अपने प्रतिनिधियों के माध्यम से करता है। राष्ट्रपति के प्रतिनिधि राज्य में कौन होंगे? राज्यपाल। तो राज्यपाल जो है ये राष्ट्रपति के प्रतिनिधि बनकर इन अनुसूची पांच के अंतर्गत आने वाले अनुसूचित क्षेत्रों का प्रशासन करता है। यह होता है आपका अनुसूचित क्षेत्र। अब देखिए हमारे प्रदेश में अगर अनुसूचित क्षेत्र के अंतर्गत शामिल जिलों की बात करें तो चौदह जिले जो है ये पूर्ण रूप से अनुसूचित क्षेत्र के अंतर्गत आते हैं, जबकि छह जिले आंशिक रूप से अनुसूचित क्षेत्र के अंतर्गत आएंगे। आगे और डिटेल बताऊंगा। अगर हम इसके अंतर्गत शामिल पंचायतों की बात करें तो पचासी जनपद पंचायत और पचास पचास यानी कि पांच हजार पचास जो ग्राम पंचायत है ये अनुसूचित क्षेत्र के अंतर्गत आएंगे। अब देखिए ये आंकड़ा भी चेंज हुआ है, ये आंकड़ा जो है आपका सोलह हो चुका है। ठीक है, किस प्रकार से हुआ, हुआ है ये आपको आगे बताऊंगा। देखिए पूर्णतः अनुसूचित क्षेत्र के अंतर्गत शामिल जिले, जिले की संख्या कितनी है? चौदह। याद करने में भी दिक्कत नहीं होगा, जो जिस लॉजिक के साथ बता रहा हूं उसको थोड़ा ध्यान समझिएगा। हमारे प्रदेश में जो है आपका एक संभाग है जिसका नाम है बस्तर संभाग। ठीक है, बस्तर संभाग कहां पर स्थित है? दक्षिण में स्थित है। ठीक है, दक्षिण छत्तीसगढ़ में। और उत्तर छत्तीसगढ़ में स्थित है आपका सरगुजा संभाग। कौन सा? सरगुजा संभाग।
बस्तर संभाग के अंतर्गत जिलों की संख्या कितनी है? यह है आपकी सात जिले, जबकि सरगुजा संभाग के अंतर्गत जिलों की संख्या पांच। अभी आप मनेन्द्रगढ़, चिरमिरी, भरतपुर को छोड़ दीजिए, इसके बनने से पहले की बात कर रहे हैं। तो टोटल कितना हो गया आपका बारह जिला। बारह जिला के साथ प्लस एक कोरबा और एक आपका गोरेला पेंड्रा मरवाही, तो टोटल कितना संख्या हो गया चौदह। याद करने में ज्यादा दिक्कत नहीं होगा, ठीक है। बस्तर संभाग के सात जिले कौन कौन से? आपका एक हो गया कांकेर, बीजापुर, नारायणपुर, आपका दंतेवाड़ा, सुकमा, कोंडागांव, बस्तर, ये सात जिले हो गए। सरगुजा संभाग के पांच जिले कोरिया, सूरजपुर, बलरामपुर, जशपुर, सरगुजा, ये पांच जिले, तो टोटल बारह हो गए। एक आपका बिलास बिलासपुर, ठीक है। थोड़ा सा भी इलेक्ट्रिसिटी चले गया था जिसके कारण थोड़ा क्लास इंटरप्ट हो गया। चलिए कंटिन्यू करते हैं, ध्यान समझिएगा। मैंने आपको चौदह अनुसूचित जिले कौन कौन से ये पूरा आपको गिनवा दिया था। बस्तर संभाग के सात जिले, सरगुजा संभाग के पांच जिले और दो जिले, एक कोरबा और दूसरा गोरेला पेंड्रा मरवाही। कोरबा और गोरेला पेंड्रा मरवाही दोनों के दोनों बिलासपुर संभाग से। तो टोटल चौदह जिले जो है ये पूर्ण रूप से अनुसूचित क्षेत्र के अंतर्गत आते हैं। जबकि आंशिक रूप से आंशिक रूप से अनुसूचित अनुसूचित क्षेत्र के अंतर्गत आने वाले छह जिले कौन कौन से हैं? एक है आपका रायगढ़, रायगढ़ का जो आपका धर्मजयगढ़ खरसिया वाला जो क्षेत्र है वो आपकी इस अनुसूचित क्षेत्र के अंतर्गत आता है। ये जिले पूर्ण रूप से नहीं, इस जिले के कुछ आपके विकास खंड, कोई क्षेत्र विशेष जो अनुसूचित क्षेत्र के अंतर्गत आते हैं, पूरा का पूरा जिला नहीं, आंशिक रूप से जिला जो है अनुसूचित क्षेत्र के अंतर्गत आता है। ये बिलासपुर, बिलासपुर का जो आपका कोटा वाला क्षेत्र है, कोटा वाला क्षेत्र अनुसूचित क्षेत्र के अंतर्गत आता है। पहले बिलासपुर में जो है आपका गोरेला पेंड्रा मरवाही, कोटा, ये सभी के सभी आंशिक रूप से आते थे, लेकिन अब चूंकि गोरेला पेंड्रा मरवाही आपका नया जिला बन चुका है तो वो अब पूर्ण रूप से आता है। अब बिलासपुर और कोटा वाला क्षेत्र जो है ये आंशिक रूप से शामिल है। दुर्ग आपके राजनांदगांव, राजनांदगांव का भी आगे आपको बताऊंगा। उसके अलावा आपका रायपुर, देखिए रायपुर जो है, रायपुर से पृथक होकर के गरियाबंद एक नया जिला बना और गरियाबंद का जो आपका जो मैनपुर वाला जो क्षेत्र है ये आपका आंशिक रूप से गरियाबंद जो है इस आ, इस जिले की सूची में शामिल है। छह आंशिक रूप से जिले की सूची में शामिल है। देखिए कुछ पुस्तकों में आपको आज भी रायपुर लिखा हुआ मिलेगा, गवर्नमेंट की जो ऑफिशियल जो आपका एनुअल रिपोर्ट आता है उसमें भी रायपुर लिखा हुआ रहता है। क्यों? क्योंकि रायपुर से पृथक होकर गरियाबंद जो है आपका नया जिला बना और ये डाटा अभी तक चेंज नहीं किया है गवर्नमेंट ने भी, ठीक है। तो ये जो रायपुर से पृथक होकर के गरियाबंद जो नया जिला बना, तो गरियाबंद जिले का जो मैनपुर वाला क्षेत्र है ये आंशिक रूप से अनुसूचित क्षेत्र के अंतर्गत आता है। और धमतरी का जो सिहावा वाला जो क्षेत्र है, सिहावा नगरी वाला क्षेत्र, ये आपके अनुसूचित क्षेत्र में आंशिक रूप से शामिल है, ठीक है। अब देखिए पांच नए जिलों का गठन हुआ है और पांच नए जिलों के गठन के पश्चात अब डाटा थोड़ा चेंज होंगे। अभी तक जो आपके इकोनॉमिक सर्वे में यही डाटा फॉलो हो रहा था, अट्ठाईसवां जिला था आपका गोरेला पेंड्रा मरवाही, तो ये लिस्ट कुछ इस प्रकार से था। अब पांच नए जिले बने, तो ध्यान दीजिएगा यहां पर जो है कोरिया, कोरिया पूर्ण रूप से शामिल है, तो कोरिया से ही पृथक होकर के बना है आपका मनेन्द्रगढ़ चिरमिरी भरतपुर, ठीक है। मनेन्द्रगढ़ चिरमिरी भरतपुर एक नया जिला बना है और साथ ही साथ राजनांदगांव से पृथक होकर के आपका, ध्यान दीजिएगा, राजनांदगांव से पृथक होकर के बना है आपका मोहला मानपुर अंबागढ़ चौकी। जो राजनांदगांव जो है ये आंशिक रूप से शामिल था, आंशिक रूप से शामिल क्यों था? क्योंकि राजनांदगांव का जो मोहला मानपुर अंबागढ़ चौकी वाला जो क्षेत्र था, यही केवल आपके अनुसूचित क्षेत्र के अंतर्गत आता था, इसलिए राजनांदगांव आंशिक रूप से शामिल था। लेकिन अब मोहला मानपुर अंबागढ़ चौकी पूरा का पूरा पृथक होकर के एक नया जिला बन चुका है। तो ध्यान दीजिएगा, अब जो है पंद्रहवा, इसमें जो है टोटल इसमें जिलों की संख्या कितनी हो जाएगी, पूर्ण रूप से अनुसूचित क्षेत्र के अंतर्गत आने वाले जिलों की संख्या ये हो जाएगी आपकी 16। टोटल आपका 14 जिले में आपको गिना दिया था, 15 आपका मोहला मानपुर अंबागढ़ चौकी और 16 आपका मनेन्द्रगढ़ चिरमिरी भरतपुर। और यहां पर, यहां पर जो है आंशिक रूप से जिले की संख्या कितनी हो जाएगी, यहां पर हो जाएगी आपकी 5। ठीक है, ये अगले साल के आर्थिक सर्वेक्षण में ये भी चेंज होगा। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है आपका महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी योजना मनरेगा। अब ये है क्या, नाम से ही स्पष्ट है, ग्रामीण रोजगार से संबंधित एक योजना है, केंद्र सरकार की योजना है। किसकी? केंद्र सरकार, सेंट्रल गवर्नमेंट की योजना है आपका मनरेगा। ठीक है, देखिए ये जो आपका मनरेगा है इसकी शुरुआत हुई थी 2 फरवरी 2006 को। मनरेगा जो कि एक अधिनियम था, जो कि एक एक्ट था, ये एक्ट आया आपके 2005 में। 2005 में यह एक्ट पारित हुआ, जबकि 2 फरवरी 2006 को यह भारत में लागू हुआ। इसकी शुरुआत हुई आंध्र प्रदेश राज्य के अनंतपुर जिले से। आंध्र प्रदेश राज्य के अनंतपुर जिले से मनरेगा की शुरुआत हुई। मनरेगा क्या है? इच्छुक श्रमिकों को प्रति परिवार 100 दिनों का रोजगार प्रदान कर स्थायी परिसंपत्तियों का सृजन करना। यहां पे जो वर्ड लिखे हुए हैं उस पर ध्यान दीजिएगा। पहली बात तो इच्छुक श्रमिक प्रति परिवार 100 दिनों का रोजगार, स्थायी परिसंपत्तियों का सृजन। मनरेगा के तहत जो है ग्रामीण क्षेत्र के जो इच्छुक श्रमिक है उन्हें रोजगार प्रदान किया जाता है और स्थायी परिसंपत्तियों का सृजन कराया जाता है। देखिए ये जो मनरेगा है ये एक्चुअली में ग्रामीण क्षेत्र में रोजगार दिए जाने की एक योजना है। अब सरकार ग्रामीण क्षेत्र में रोजगार देकर के गांव के लोगों को पैसा देगी, मजदूरी भत्ता देगी, लेकिन ऐसा नहीं कि सरकार ने उन्हें रोजगार दे दिया और उनसे कोई भी उल जलूल के कार्य करा रहे हैं। अब पैसा देना ही है गांव के लोगों को तो जबरदस्ती उनसे गड्ढा खुदवा करके उसी गड्ढे के गड्ढे में जो है उसी मिट्टी को पटवा दिए और पैसा दे दिए, ऐसा नहीं। इसमें क्लियरली लिखा हुआ है कि स्थायी परिसंपत्तियों का सृजन होना चाहिए। स्थायी परिसंपत्ति यानी कि नहरें बनेंगे, शासकीय भवन बनेगा, शासकीय अस्पताल बनेगा, शासकीय स्कूल बनेगा, तालाबों को खोदा जाएगा। ये कुछ स्थायी परिसंपत्तियों का सृजन कराया जाना आवश्यक है। सेंट्रल गवर्नमेंट का जो मनरेगा जो योजना है इसमें 100 दिनों के रोजगार का प्रावधान है। कितने दिनों का? 100 दिनों के रोजगार का प्रावधान है। सेंट्रल गवर्नमेंट बोलता है कि हम 100 दिन का रोजगार देंगे, लेकिन इन 100 दिन से अतिरिक्त रोजगार भी इस योजना के अंतर्गत दिया जा सकता है, लेकिन जितना भी अतिरिक्त दिवस का रोजगार दिया जाएगा उसके व्यय का वहन राज्य शासन करेगा। अब ये क्या है आगे आपको बताऊंगा, अभी सुन करके रखे रहिए, ठीक है। और ध्यान दीजिएगा यहां पे इच्छुक श्रमिकों को प्रति परिवार, यहां पर क्या है किसी एक व्यक्ति विशेष को नहीं दिया जाता, इसमें पूरे के पूरे परिवार का एक जॉब कार्ड बनता है, एक कार्ड बनता है जिसे जॉब कार्ड कहा जाता है, उसे पूरे परिवार के सदस्यों के नाम का उल्लेख होता है।
इसमें पूरे परिवार के लोगों को मिलाकर के 100 दिन का रोजगार दिया जाएगा। जैसे कि मान लीजिए एक परिवार में तीन सदस्य हैं, एक परिवार में तीन सदस्य हैं, पहले सदस्य ने जो है टोटल मान लीजिए 70 दिन काम किया, दूसरे सदस्य ने 30 दिन काम किया, ठीक है, और तीसरा सदस्य गया ही नहीं, लेकिन इस परिवार का टोटल दिवस कितना हो गया, 100 दिन हो गया। तो पूरे परिवार को मिलाकर के 100 दिन का रोजगार दिया जाएगा, ठीक है, 100 दिनों का रोजगार दिया जाएगा प्रति परिवार। इसके अंतर्गत लाभ, इसके अंतर्गत लाभार्थी कौन होंगे? ग्रामीण क्षेत्र के वयस्क अकुशल श्रमिक। अकुशल श्रमिक यानी कि एक होते हैं कुशल श्रमिक यानी कि ट्रेंड प्रशिक्षित श्रमिक, जो कि बड़ी बड़ी अगर मशीनों को अगर चलाना हुआ तो उनके लिए एक ट्रेंड प्रशिक्षित श्रमिकों की जरूरत होती है। लेकिन ये गांव का कार्य है, मट्टी खोदना है, तालाब बनाना है, भवन बनाना है, ईंटें लगाना है, तो ये इसमें अकुशल श्रमिक जो है कार्य कर सकते हैं। तो ये जो आपके ग्रामीण क्षेत्र के अकुशल श्रमिकों के लिए ये योजना है आपका महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार योजना, ठीक है। अब देखिए छत्तीसगढ़ में मनरेगा के विस्तार की अगर हम बात करें, 2 फरवरी 2006 को मनरेगा अखिल भारतीय स्तर पर लागू हुआ। भारत के बहुत से जिलों को इसके अंतर्गत शामिल किया गया। हमारे छत्तीसगढ़ में जब यह मनरेगा योजना लागू हुआ तो छत्तीसगढ़ के 11 जिलों को इस योजना के अंतर्गत शामिल किया गया। 1 अप्रैल 2007 को इस मनरेगा योजना का विस्तार हुआ और इसमें चार और इसमें जो है हमारे प्रदेश के चार और जिले शामिल हुए। कितने? चार जिले शामिल हुए। 1 अप्रैल 2008 को ये जो है आपके इस मनरेगा के अंतर्गत हमारे छत्तीसगढ़ के पूरे सभी के सभी जिलों को इस मनरेगा के अंतर्गत शामिल कर लिया गया, ठीक है। तो अगर बात किया जाए कि जब ये योजना लागू हुआ था मनरेगा, तो इसमें हमारे प्रदेश के कुल कुल कितने जिलों को शामिल किया गया था? 11। विस्तार हुआ 2007 में तो कितने और जिले शामिल हुए? 4। और 2008 में 1 अप्रैल 2008 को जो है पूरे प्रदेश के समस्त जिलों में यह लागू हो गया, ठीक। दूसरा चीज, ये जो आपका मनरेगा योजना है, शुरू में इसका नाम था केवल राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी योजना, ठीक है, राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी योजना। बाद में इसके आगे महात्मा गांधी जोड़ा गया, ठीक है। प्रश्न पूछा जाएगा कि राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी योजना का नाम परिवर्तित कब करके का किस वर्ष महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार योजना यानी कि मनरेगा रखा गया, तो ध्यान दीजिएगा दो अक्टूबर 2 अक्टूबर 2009 को इस नरेगा यानी कि राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार योजना का नाम परिवर्तित करके मनरेगा महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार योजना रखा गया। इंपॉर्टेंट है, याद रखना है, यह भी प्रश्न आया हुआ है, ठीक है। वर्ष 2009 में इसका नाम परिवर्तित हुआ। नेक्स्ट देखिए, अगर हम छत्तीसगढ़ में मनरेगा की वर्तमान स्थिति की बात करें तो छत्तीसगढ़ में मनरेगा के अंतर्गत टोटल 150 दिनों का रोजगार दिया जाता है। सेंट्रल गवर्नमेंट क्या बोल रही है कि हम मनरेगा के अंतर्गत 100 दिनों को रोजगार देंगे, लेकिन इस मनरेगा के अंतर्गत, इस मनरेगा अधिनियम के अंतर्गत प्रावधान है कि 100 दिनों के अतिरिक्त भी इस योजना के अंतर्गत रोजगार दिया जा सकता है, लेकिन जितने भी दिनों का अतिरिक्त रोजगार दिया जाएगा उसके व्यय का वहन राज्य शासन करेगा, ठीक है। यानी कि इसमें कितनी बात हो रही है, 150 दिन का, तो 100 दिन और आपका 50 दिन, तो 100 दिन का जो व्यय का जो वहन होगा ये केंद्र सरकार करेगी, जबकि 50 दिन के जो आपके व्यय का वहन है ये राज्य शासन को करना होगा। ये कहा गया है आपके मनरेगा के अंतर्गत। तो हमारे छत्तीसगढ़ में वित्तीय वर्ष 2013-14 से 150 दिन का 150 दिन के रोजगार दिया जाता है, ठीक है। मजदूरी दर की अगर हम बात करें तो प्रति व्यक्ति मजदूरी दर है दो चार रुपए प्रतिदिन, यानी कि अगर कोई मजदूर, कोई अकुशल श्रमिक कार्य करने के लिए जाता है मनरेगा के अंतर्गत, तो उसे प्रतिदिन दो सौ चार रुपए की राशि दी जाएगी। ठीक है, कितनी राशि दी जाएगी? दो सौ चार रुपए की राशि, और यह लागू है अप्रैल 2022 से। ठीक है, अप्रैल 2022 से यह राशि लागू है। इसे अपडेट कीजिएगा इकोनॉमिक सर्वे में। इकोनॉमिक सर्वे में पिछला आंकड़ा दिया गया है 2021 का, इसे 2022 में दो सौ चार रुपए करना है। ठीक है, अगर हम बात करें बेरोजगारी भत्ता की, अगर मान लीजिए कोई अकुशल श्रमिक जो कि कार्य करना चाहता है तो वो कार्य करने के लिए आवेदन करेगा। आवेदन करने के 15 दिन के भीतर उसे रोजगार मुहैया कराना आवश्यक है। अगर रोजगार मुहैया नहीं कराया जाता तो वह रोजगार बेरोजगारी भत्ता के लिए पात्र होगा, यानी कि उसे बिना कार्य किए उसे बेरोजगारी भत्ता दिया जाएगा। देखिए, मनरेगा जो है अपने आप में बहुत बड़ा टॉपिक है, ज्यादा डिटेल में जाके इसे नहीं बताया जा सकता। एक अपने आप में एक सेपरेट अधिनियम है, एक सेपरेट चैप्टर है, जो इंपॉर्टेंट एग्जाम ओरिएंटेड आप लोगों के लिए है, उसी चीजों को बता रहा हूं। अगर मान लीजिए कोई आवेदन करता है तो उसे 15 दिन के भीतर रोजगार मुहैया कराना आवश्यक है। अगर 15 दिन के भीतर उसे रोजगार मुहैया नहीं होता तो वह बेरोजगारी भत्ता के लिए पात्र होगा। अगर हम बात करें बजट 2021-22 की, पिछले साल की बजट की, तो केंद्र सरकार के द्वारा बजट में तिहत्तर हजार करोड़ रुपए और छत्तीसगढ़ सरकार के द्वारा बजट में, बजट में जो है 1702 करोड़ रुपए की राशि का प्रावधान था। जैसे कि हम देख रहे हैं केंद्र सरकार भी व्यय का वहन कर रही है, राज्य सरकार भी व्यय का वहन कर रही है। तो केंद्र सरकार ने तिहत्तर हजार रुपए, तिहत्तर हजार करोड़ रुपए के बजट का प्रावधान रखा था, जबकि छत्तीसगढ़ सरकार ने 1702 करोड़ रुपए बजट का प्रावधान रखा था। और इसमें जो व्यय है ये 16 रेशियो 40 के रेशियो में होता है, यानी 16 जो है ये मजदूरी भत्ता के रूप में दिया जाता है, जबकि 40% जो है ये सामान खरीदने में होता है। सामान खरीदने का मतलब जैसे कि मान लीजिए अगर किसी कार्य को करना है तो उस कार्य को करने के लिए, जैसे अगर सड़क ही बनाना है तो सड़क बनाने के लिए आपका घमीला लगेगा, फावड़ा लगेगा, कुदाल लगेगा, तो ये सारे सामान खरीदने के लिए व्यय होता है। तो ये 16 रेशियो 40 के रेशियो में जो है मजदूरी भत्ता अनुपात सामान सामग्री, इस अनुपात में जो है इस पर व्यय होता है। महिला श्रमिक मातृत्व अवकाश भत्ता, यानी कि मान लीजिए कोई महिला श्रमिक है जो कि गर्भवती है, उसने 12 महीने में कम से कम 50 दिन की मजदूरी कर ली है, उस कंडीशन में उस महिला श्रमिक को आपका मातृत्व अवकाश दिया जाएगा और मातृत्व अवकाश के साथ साथ एक माह का मजदूरी भत्ता का भुगतान भी किया जाएगा। कंडीशन क्या है कि उसने साल भर में कम से कम 50 दिन की मजदूरी पूरी की हो। ठीक है, तो यह है आपके मातृत्व श्रमिक, महिला श्रमिक मातृत्व अवकाश भत्ता। ठीक, नेक्स्ट देखिए, मनरेगा के अंतर्गत सृजित मानव दिवस। मनरेगा के अंतर्गत वित्तीय वर्ष 2020-21 में कुल 1840.93 लाख मानव रोजगार दिवस सृजित हुए, जिसके अंतर्गत टोटल 30.60 30.60 लाख परिवार लाभान्वित हुए। 6.11 लाख परिवार जिन्हें कम से कम 100 दिन का रोजगार तो मिला ही। ठीक है, सेंट्रल गवर्नमेंट के हिसाब से 100 दिन का रोजगार दिया जाएगा। प्रदेश सरकार 50 दिन का अतिरिक्त देती है, लेकिन हर किसी को दे पाए यह भी संभव नहीं है।
कम से कम 100 लोगों को जो है, कम से कम 100 दिनों का रोजगार केवल 6.11 लाख परिवारों को ही मिला और इसमें महिलाओं की भागीदारी रही 50%, यानी कि जो रोजगार दिवस सृजित हुए उसमें आधी भागीदारी महिलाओं की थी। देखिए ये जो रोजगार दिवस है, जैसे कि मान लीजिए आपका डे वन है, पहले दिन, पहले दिन किसी कार्य को करने के लिए मान लीजिए 50 मजदूर पहुंचे, ठीक है, पचास मजदूर पचास मजदूर पहुंचे, तो यहां पर जो है दिन तो एक है, लेकिन यहां पर जो रोजगार दिवस है ना, जो रोजगार दिवस ये कितना काउंट होगा, यहां पर रोजगार दिवस काउंट होगा कितना, 50 रोजगार दिवस काउंट होगा। क्यों? क्योंकि हर एक मजदूर का एक एक दिन काउंट होता है। तो इस प्रकार से वित्तीय वर्ष 2020-21 में कुल सृजित आपका आ, कुल सृजित मानव दिवस था 1840.93 लाख दिवस। इसके अंतर्गत वित्तीय वर्ष 2020-21 में 30.60 लाख परिवार लाभान्वित हुए। कम से कम 100 दिन का रोजगार 6.11 लाख परिवारों को मिला और आपके महिलाओं की भागीदारी कितनी रही, 50%। ठीक है, अगर हम बात करें वित्तीय वर्ष 2021-22 की सितंबर तक की स्थिति में, सितंबर तक की स्थिति में ध्यान दीजिएगा, इस समय जो है ये आंकड़े पूरे नहीं है, क्यों? क्योंकि इसमें सितंबर तक की बस स्थिति बताई गई है, ये पूरा एक वित्तीय वर्ष का है, ये सितंबर तक की स्थिति में है, यानी कि आपका एक अप्रैल 2021 से लेकर के आपका सितंबर 2022 तक की स्थिति बताई गई है। इसमें जो टोटल आपके रोजगार दिवस सृजित हुए ये रहा आपका सात सौ सैंतीस दशमलव आठ दो लाख दिवस। इसमें लाभान्वित परिवार थे बाईस दशमलव चार छह लाख परिवार। इसमें 100 दिन का रोजगार कम से कम चौंतीस हजार चार सौ पांच परिवारों को मिला और इसमें भी महिलाओं की भागीदारी रही कितनी, 50%। तो इस आंकड़े को याद रख लीजिएगा। इसमें से जो है ना, ये बहुत बार पूछा गया है कि वित्तीय वर्ष, कोई भी एक वित्तीय वर्ष दे देगा, वित्तीय वर्ष 2020-21 में मनरेगा के अंतर्गत महिलाओं की भागीदारी कितनी सुनिश्चित रही करके, तो वो रहेगा 50%। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन NRLM। इसका जो पूर्ण नाम था, पूर्व नाम था, यानी कि पहले का इसका नाम था स्वर्ण जयंती ग्राम स्वरोजगार योजना। ये जो राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका योजना है, इसका पहले का जो नाम था वो था आपका स्वर्ण जयंती ग्राम रोजगार योजना। इसका पुनर्गठन करके इसका नाम राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन रखा गया आपका 1 अप्रैल 2013 को। यह भी प्रश्न पूछा जाता है कि आपका राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन किस तिथि से लागू हुआ, तो 1 अप्रैल 2013 से राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन लागू हुआ। इंपॉर्टेंट है ये डेट जो है, इस डेट से बहुत बार क्वेश्चन पूछा है। उद्देश्य क्या है, बीपीएल यानी कि गरीबी रेखा के नीचे जीवन व्यापन करने वाले युवाओं हेतु स्वरोजगार के अवसर सृजित करना। ठीक है, जो गरीबी रेखा के जो नीचे जीवन व्यापन करते हैं उनके लिए स्वरोजगार के अवसर सृजित करना। इसमें जो है वित्तीय पोषण, इसमें इस आपके एनआरएलएम के अंतर्गत कुछ फंड प्रोवाइड कराया जाता है, जिसमें आपके 60% की जो राशि ये केंद्र सरकार और 40% की राशि जो है ये राज्य शासन वहन करती है। वित्तीय वर्ष 2020-21 में 4342 स्व सहायता समूहों को छब्बीस सौ पांच दशमलव एक आठ लाख रुपए का ऋण प्रदान किया गया। ठीक है, ऋण प्रदान किया गया, इंपॉर्टेंट है, इसे भी याद रखना है आपको। आपसे बस प्रश्न ये पूछा जाएगा कि राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन किस तिथि से लागू हुआ, तो ये लागू हुआ था आपके 1 अप्रैल 2013 से। हमारे प्रदेश में इस राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन को बिहान के नाम से जाना जाता है। किस नाम से? बिहान के नाम से। ये भी आया हुआ प्रश्न है। ठीक, नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है आपका आरसेटी। आरसेटी जिसका फुल फॉर्म है rural self employment training school, इसे ये इसे शॉर्ट में कहा जाता है आरसेटी। इसका उद्देश्य क्या है? युवाओं को कौशल प्रशिक्षण प्रदान करना, ट्रेनिंग देना, कौशल प्रशिक्षण प्रदान करना। इसमें 18 से 45 वर्ष आयु वर्ग के ग्रामीण बीपीएल परिवार के युवाओं को प्रशिक्षण प्रदान किया जाता है। ठीक है, 18 से 45, देखिए इसमें हर एक लाइन इंपॉर्टेंट है ना। इसमें इसमें क्या है, स्टेटमेंट वाला क्वेश्चन पूछेगा जिसमें हर एक लाइन जो है एक कथन बना देगा। 18 से 45 वर्ष आयु वर्ग के ग्रामीण क्षेत्र के बीपीएल परिवारों को, ग्रामीण क्षेत्र या नगरीय क्षेत्र की बात नहीं हो रही है, ग्रामीण क्षेत्र के बीपीएल परिवारों को, तो ध्यान दीजिएगा आरसेटी जो है ये किस क्षेत्र की योजना है? ग्रामीण क्षेत्र की योजना है, ग्रामीण क्षेत्र की रोजगार योजना है। ठीक है, बीपीएल परिवार के युवक युवतियों को इसमें रोजगार प्रदान किया जाता है। प्रशिक्षण, इसमें 10 से 45 दिवस की अवधि का बाजार मांग के अनुरूप निःशुल्क प्रशिक्षण प्रदान किया जाता है। बाजार मांग के अनुरूप, जैसे कि मान लीजिए आज के डेट में स्मार्टफोन का जमाना है, कंप्यूटर का जमाना है, टैबलेट का जमाना है, तो ये जमाना चल रहा है, ये ट्रेंड चल रहा है, नई टेक्नोलॉजी चल रही है, तो इसी की डिमांड ज्यादा होगी, इसी की बाजार मांग ज्यादा होगी, तो इसी के रिपेयरिंग करने का, मोबाइल रिपेयरिंग का, टैबलेट रिपेयरिंग का, लैपटॉप रिपेयरिंग का इन्हें प्रशिक्षण प्रदान किया जाएगा बाजार मांग के आधार पर। ठीक है, निःशुल्क प्रशिक्षण। प्रशिक्षण की अवधि देखिए दो सौ रुपए प्रति प्रशिक्षणार्थी प्रतिदिन से अधिकतम नौ हजार रुपए। जितने दिन भी उन्हें प्रशिक्षण प्रदान किया जाएगा, प्रशिक्षण दिया जाएगा, उन्हें दो सौ रुपए प्रति प्रशिक्षणार्थी प्रतिदिन भी दिया जाएगा। यानी कि उन्हें प्रशिक्षण भी दिया जाएगा, दो सौ रुपए भी दिया जाएगा और अधिकतम नौ अधिकतम नौ हजार रुपए तक दिए जाने का प्रावधान है। प्रशिक्षित 2020-21 में आरसेटी के अंतर्गत 7003 युवाओं को प्रशिक्षित किया गया है। ठीक है, इंपॉर्टेंट है, इसे भी याद रख लीजिएगा। नेक्स्ट है रोशनी कार्यक्रम। ये रोशनी कार्यक्रम है ये नक्सल प्रभावित जिलों के लिए है। ये जो आपके रोशनी कार्यक्रम है ये पंडित दीनदयाल उपाध्याय रोजगार स्वरोजगार योजना का ही एक प्रकार बोल सकते हैं आप। जैसे कि पंडित दीनदयाल उपाध्याय स्वरोजगार योजना पूरे छत्तीसगढ़ में लागू है, वहीं आपके रोशनी कार्यक्रम जो है ये केवल आपके नक्सल प्रभावित जिलों के लिए है। ये जो है देखिए, ये राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन योजना के अंतर्गत ही यह रोशनी कार्यक्रम को लागू किया गया है।
इस परियोजना की अवधि अधिकतम तीन वर्ष की है। इसका उद्देश्य क्या है? इसका उद्देश्य अनुसूचित जनजाति बहुल क्षेत्र तथा नक्सल प्रभावित जिले के युवक युवतियों को कौशल प्रशिक्षण प्रदान कर औपचारिक संस्था में जिले, राज्य या राज्य के बाहर नियोजित करना। यानी कि आदिवासी बहुल क्षेत्र के या नक्सल प्रभावित जिले के जो युवक युवती है उन्हें ट्रेनिंग दिया जाएगा और ट्रेनिंग देने के पश्चात उन्हें उसी जिले के अंतर्गत या छत्तीसगढ़ में या छत्तीसगढ़ के बाहर किसी अच्छे कंपनी में उन्हें नौकरी लगा करके भी दिया जाएगा। यह है आपका रोशनी कार्यक्रम। इसके लाभार्थी जो है 15 से 35 वर्ष आयु वर्ग के अनुसूचित जनजाति बहुल या नक्सल प्रभावित जिले के युवक युवती ही इसके अंतर्गत आपके लाभान्वित होंगे। इसका लक्ष्य है आगामी तीन वर्ष में 15,000 युवकों को प्रशिक्षण प्रदान करना, जिसमें 40% महिला प्रशिक्षण आवश्यक है, यानी कि महिला आ, महिला भागीदारी इसमें आवश्यक है। इसके अंतर्गत जो है टोटल आठ अनुसूचित बहुल और नक्सल प्रभावित जिलों को शामिल किया गया है। कौन कौन से है? बस्तर, कांकेर, दंतेवाड़ा, बीजापुर, नारायणपुर, सुकमा, कोंडागांव और बलरामपुर। सात आपके बस्तर संभाग के और एक आपका सरगुजा संभाग का बलरामपुर। टोटल आठ जो है ये जिले इसके अंतर्गत रोशनी कार्यक्रम के अंतर्गत शामिल किए गए हैं। वर्तमान में कुल 28 परियोजनाएं इस 28 परियोजनाएं 13,623 युवाओं के प्रशिक्षण हेतु स्वीकृत है। बस आपसे पूछा जाएगा कि रोशनी कार्यक्रम क्या है, नक्सल प्रभावित जिलों में चलाई जा रही आपकी रोशनी कार्यक्रम क्या है, ये कौशल प्रशिक्षण से संबंधित है, ठीक है, कौशल प्रशिक्षण से संबंधित एक योजना है, ठीक। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है ग्राम सड़क योजना। ग्राम सड़क योजना एक केंद्र सरकार की है जिसे प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना के नाम से जाना जाता है, और दूसरा है आपका मुख्यमंत्री ग्राम सड़क योजना। अब ये है कैसे, ध्यान समझिएगा। प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना जिसकी शुरुआत हुई 25 दिसंबर 2000 को, 25 दिसंबर 2000 को प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना की शुरुआत हुई। इसका उद्देश्य था ग्रामीण बसाहटों को बारहमासी डामरीकृत सड़कों से जोड़ना, यानी कि ग्रामीण क्षेत्र के ग्रामीण क्षेत्र को जो है बारहमासी डामरीकृत, बारहमासी यानी कि ऐसे नहीं कि आज सड़क बिछा और कल अगर नदी में बाढ़ आया तो पूरा का पूरा सड़क बह गया। बारहमासी यानी कि बारह माह चलने वाला बारहमासी डामरीकृत सड़कों से जोड़ना, ठीक है। मान लीजिए अगर सड़क बिछाया जा रहा है, बीच में नदी आ गया, लेकिन ऐसा सड़क बनाया गया कि आपका बरसात के समय बाढ़ आने से वो सड़क मार्ग ही बाधित है, तो ऐसे सड़क नहीं, बारह मासी सड़क यानी कि टोटल जो है बारह के बारह महीने उस गांव में कनेक्टिविटी बनी रहनी चाहिए, ऐसे सड़क बनाना। तो ग्रामीण बसाहटों में आपका बारह मासी डामरीकृत सड़क बनाना इसका मुख्य उद्देश्य था। इस योजना के अंतर्गत सामान्य क्षेत्र के गांव जिनकी आबादी 500 या उससे अधिक है तथा आदिवासी बहुल आपका क्षेत्र के गांव जहां की आबादी 250 या उससे अधिक है, उसे इस उसमें जो है इस योजना के अंतर्गत इस योजना के अंतर्गत जो है बारह मासी सड़क बनाए जाएंगे, ठीक। तो यहां पे ध्यान दीजिएगा, आपका 9 अप्रैल 2014 को नक्सल प्रभावित सात जिले के 29 विकास खंडों का चयन किया गया तथा 100 से दो सौ उनचास आबादी वाले बसाहटों को भी इसके अंतर्गत शामिल किया गया। ठीक है, तो यह आपका प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना। अब देखिए, जब प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना लागू है उसके बाद मुख्यमंत्री ग्राम सड़क योजना लाए जाने का कारण क्या है, इसे समझ लीजिए। मुख्यमंत्री ग्राम सड़क योजना जो कि 23 अप्रैल 2011 को छत्तीसगढ़ में लागू किया गया, इसका भी उद्देश्य सेम है, ग्रामीण बसाहटों में बारहमासी डामरीकृत सड़क से जोड़ना। जब प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना चल रहा है तो मुख्यमंत्री ग्राम सड़क योजना लाए जाने का कारण क्या है? उसका कारण है इसका यह क्राइटेरिया। इसमें कहा गया है कि सामान्य क्षेत्र जिनकी आबादी 500 से अधिक है वहीं पर जो है आपके प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना के अंतर्गत सड़क बनाई जाएगी। लेकिन ऐसे गांव जिनकी आबादी 500 से कम है उनका क्या, उनके लिए सड़क के लिए क्या प्रावधान है? उनके लिए सड़क बनाए जाने के लिए मुख्यमंत्री ग्राम सड़क योजना लाया गया। इसमें क्राइटेरिया को कम कर दिया गया। ऐसे गांव जिनकी आबादी 250 या उससे कम है या 250 या उससे अधिक है, वहां उन उन क्षेत्रों में आपके बारह मासी डामरीकृत सड़क बनाए जाने के लिए मुख्यमंत्री ग्राम सड़क योजना लाया गया। इसमें क्राइटेरिया का दायरा अधिक था, 500 से अधिक कहा गया था। इस, इसमें जो है आपके मुख्यमंत्री ग्राम सड़क योजना के अंतर्गत 250 या उससे अधिक, यानी कि क्राइटेरिया कम कर दिया गया। ठीक है, सामान्य क्षेत्र, जबकि अगर हम बात करें आपके नक्सल प्रभावित आदिवासी बहुल क्षेत्र की बात करें तो उसमें क्राइटेरिया ऑलरेडी कम है। ठीक, अगर हम बात करें इस योजना के अंतर्गत वित्तीय वर्ष 2020-21 में टोटल बयालीस अट्ठाईस दो हजार चार हजार दो सौ अट्ठाईस दशमलव चार छह किलोमीटर इतनी लंबाई की सड़कों का सड़कों का निर्माण किया गया और टोटल दो सौ बयासी सड़कें बनाई गई है। ठीक है, अगर हम मुख्यमंत्री ग्राम सड़क योजना की बात करें तो मुख्यमंत्री ग्राम सड़क योजना के अंतर्गत वित्तीय वर्ष 2020-21 में तीन सौ सत्तासी दशमलव चार नौ किलोमीटर लंबाई के सड़क बनाए गए और इन सड़कों की संख्या है टोटल अंठानवे। ठीक, नेक्स्ट देखिए आदर्श ग्राम योजना, नाम से ही स्पष्ट है आदर्श ग्राम यानी कि एक आइडियल ग्राम बनाना। आइडियल ग्राम बनाना का मतलब एक आदर्श ग्राम बनाना जहां पे जरूरतों की सारी मूलभूत सुविधा हो, यानी कि पेयजल आपूर्ति हो, शौचालयों का निर्माण हो, साफ सफाई हो, कूड़ा की व्यवस्था हो, जल निकासी की व्यवस्था हो, यानी कि एक आदर्श ग्राम विकसित करना। ठीक है, सबसे पहले आपका सांसद आदर्श ग्राम योजना ये शुरू हुआ आपके 11 अक्टूबर 2014 को। डेट इंपॉर्टेंट है, डेट से हर बार प्रश्न आता है। जो आपका सांसद आदर्श ग्राम योजना है ये 11 अक्टूबर 2014 को यह सांसद आदर्श ग्राम योजना की शुरुआत हुई। उद्देश्य क्या था? देश के सभी सांसद, यानी कि जो लोकसभा और राज्यसभा में जो सांसद पहुंचते हैं, देश के सभी सांसदों को एक साल के लिए एक गांव को गोद लेकर के वहां पे विकास कार्य करना तथा गांव की बुनियादी सुविधाओं के साथ खेती, पशुपालन, कुटीर उद्योग और रोजगार आदि के विकास पर जोर देना। यानी कि जो सांसद है जो आपके लोकसभा और राज्यसभा में जो सांसद चुन के पहुंचते हैं वो अपने निर्वाचन क्षेत्र के किसी एक गांव को गोद लेकर के उसे एक साल में विकसित करेंगे, वहां पे मूलभूत आवश्यकताओं की पूर्ति करेंगे, मूलभूत आवश्यकताओं के जो है उनका विकास करेंगे। यह था आपका सांसद आदर्श ग्राम योजना। सांसद आदर्श ग्राम योजना के अंतर्गत अगर हम बात करें तो हमारे प्रदेश में टोटल 16 गांव का चयन हुआ है। 16 गांव का चयन किस प्रकार से, हमारे प्रदेश में टोटल 11 लोकसभा की सीट है और आपके 5 राज्यसभा की सीट है। टोटल कितना हो गया आपका 16। तो 16 गांव का चयन किया जाता है। वैसे तो ये केवल आपके गवर्नमेंट का एक डाटा है, अभी तो कौन सा गांव गोद लिया गया, कितना विकास हुआ, इसके कोई भी डाटा अभी अवेलेबल नहीं है। ठीक है, अगर हम चरण की बात करें तो 8 चरणों में अब तक 105 गांवों का चयन किया जा चुका है। विकास कितना हुआ ये नहीं पता, चयन किया जा चुका है 105 गांवों का। 2014 से चल रहा है, 16 गांव हर साल आपके गोद लिए जाते हैं। अब तक जो है 105 गांवों का चयन किया जा चुका है 8 चरणों में। अगर हम विधायक आदर्श ग्राम योजना की बात करें तो इसकी शुरुआत हुई आपके 1 अप्रैल 2015 को, सेम इसी कॉन्सेप्ट पर था। इसमें क्या है, सांसद आदर्श ग्राम योजना के तर्ज पर इसे प्रारंभ किया गया। इसे विधायक जो है एक एक ग्राम को विकसित करने का सुझाव दिया गया। इसमें जो है टोटल 90 विधायक, हमारे प्रदेश की जो आपकी विधानसभा में कितने विधायक है, 90 विधायक, 90 विधायक के द्वारा एक एक गांव का चयन किया गया। इसमें 3 चरणों में अब तक दो सौ उनचालीस गांवों का चयन हुआ है, गांवों का चयन हुआ है, विकास कितना हुआ है इसकी भी कोई जानकारी नहीं है। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है Shyama Prasad Mukherjee rurban mission. Shyama Prasad Mukherjee rurban mission, इसकी शुरुआत हुई 2 फरवरी 2016 को राजनांदगांव जिले के डोंगरगांव के कुरुभाटा से इस श्यामा प्रसाद मुखर्जी रूर्बन मिशन की शुरुआत हुई। ठीक है, शहरी माने जाने वाली सुविधाओं से समझौता किए बिना समता और समावेश पर जोर देते हुए ग्रामीण जीवन के मूल स्वरूप बनाए रखते हुए गांव के क्लस्टर रूबर्न गांव के रूप में विकसित करना इसका मुख्य उद्देश्य था। नाम से स्पष्ट है रूबर्न, रूरल और अर्बन। ठीक है, रूरल यानी कि आपका ग्राम, अर्बन यानी कि शहर। तो दो, एक गांव जिसमें शहरी मूलभूत सुविधाएं हो, जिसमें जो है देखिए इसमें क्या बोल रहा है कि मूल स्वरूप में जो है परिवर्तन किए बिना, यानी कि ग्रामीण जो जनजीवन है उसमें किसी प्रकार छेड़छाड़ नहीं किया जाएगा, लेकिन जिस प्रकार से शहरी जो आपकी संरचना है उसे गांव में स्थापित करने का प्रयास किया जाएगा। यह है आपका श्यामा प्रसाद मुखर्जी रूर्बन मिशन। इसमें देश भर में टोटल 300 रूर्बन क्लस्टर विकसित किए जाने का लक्ष्य रखा गया था। ठीक है, हमारे प्रदेश में 19 रूर्बन ग्राम पंचायत समूह का चयन किया गया है, जिसमें से 12 जनजातीय क्लस्टर तथा 7 गैर जनजातीय क्लस्टर है। 12 7 19 टोटल। अभी एक न्यूज आया है, अभी कल परसों का न्यूज है कि दिसंबर, दिसंबर 2022 तक इस योजना को समाप्त कर दिया जाएगा। ठीक है, ये लेटेस्ट करंट अफेयर है कि दिसंबर 2022 तक जो है इस श्यामा प्रसाद मुखर्जी रूर्बन मिशन को समाप्त कर दिया जाएगा। तो यह है आपका अध्याय 12 ग्रामीण विकास एवं रोजगार। ठीक है, इसे बताने के लिए केवल इतने ही फैक्ट है। एक और वीडियो आजकल में आ जाएगा जो कि है आपका नगरीय न, आपका चैप्टर थर्टीन नगरीय क्षेत्र विकास, ठीक है, उसको भी कवर करेंगे। उसमें बताने के लिए कोई ज़्यादा फैक्ट नहीं है। उसके बाद चौदह, पंद्रह और सोलह थोड़ा इंपॉर्टेंट है, कुछ उसमें नए रिपोर्ट है, स्वास्थ्य संबंधित कोई योजना है, सामाजिक सेवाएं हैं, उसको थोड़ा डिटेलिंग में करेंगे। अभी जो आपका अगला वीडियो है वो भी एक दो दिन में आ जाएगा। किसी प्रकार डाउट हो नीचे कमेंट करके पूछ सकता है। चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।